ऐसे कैंडिडेट जो B.Ed और M.Ed कर लिए हैं उन सभी को लिए बहुत ही एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। क्या है खबर, इस चीज़ को जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक जरूर से ज़रूर देखेंगे कि इस वीडियो में आप ही का प्रॉफिट के लिए इस वीडियो को बनाया जा रहा है और आपको हम बताएंगे पूरा का पूरा मामला कि क्या चीज़ है। तो उन सभी को दोस्तों को बहुत ही राहत का राहत मिले हैं। इसी को लेकर एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। बड़ी खबर क्या है, इस चीज़ को जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि मामला क्या है। तो हिंदुस्तान लाइव की ओर से यहाँ पर आप देख पा रहे हैं B.Ed और M.Ed M.Ed डिग्री धारकों को बड़ी राहत। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद संस्था संशोधन विधेयक 2017 को मंजूरी की गई। एक B.Ed और M.Ed के लेकर जो है एक एक विधेयक ने पास किए थे कि उनको जो है इस टाइप से किया जाए, इस टाइप से naukari में इस टाइप से शिक्षकों को लिए बनाया जाए। तो उसी को लेकर जो संशोधन करने के लिए जो दो दो हज़ार सत्रह में इसको पारित किए गए थे उसी का मंजूरी जो है आ, मिल चुकी है। क्या है पूरा मंजूरी, पूरा खबर को जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक जरूर से जरूर देखें। देख पा रहे हैं यहाँ पर कि लोकसभा ने राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई संशोधन विधेयक 2017 को मंजूरी दे दी है। इस विधेयक से B.Ed, deled, M.Ed और कई अन्य पाठ्यक्रम की पढ़ाई कर चुके उन विद्यार्थियों को फायदा मिलेगा जिनके संस्थान के पाठ्यक्रम को एनसीटी एनसीटीई से मान्यता प्राप्त नहीं थी। यानी कि वैसे कैंडिडेट जो एनसीईटी से मान्यता प्राप्त नहीं थी उन सभी के लिए भी यह जो है लोकसभा में पारित किए गए कि उन सभी कैंडिडेटों का जो है उनका भी सर्टिफिकेट को मान्यता दे दिए जाएंगे। तो यह जो है बहुत ही एक बड़ी खबर है। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो आगे लिखे हैं इसमें संशोधन, इसमें लिखे संशोधन विधेयक में 20 केंद्रीय और राज्य विश्वविद्यालय को सम्मिलित किया गया है जिनके शिक्षण पाठ्यक्रम मान्यता प्राप्त नहीं थे। संशोधन विधेयक पर बहस कर बहस का जवाब देते हुए केंद्रीय मानव केंद्रीय मानव संसाधन संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि इससे बड़ी तादाद में विद्यार्थियों को फायदा होगा। मतलब जो आप सभी जानते हैं कि मानव संसाधन विकास जो मंत्री है वह प्रकाश जावड़ेकर है, तो उन्होंने जो है साफ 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 बोल दिया कि अगर इस टाइप से कानून अगर हम लोग लाते हैं, इस टाइप से बताते हैं, तो सभी के लिए बहुत ही बड़ी संख्या में विद्यार्थियों को जो है फ़ायदा होंगे। इसके साथ साथ यह भी इसमें लिखे हुए कि सरकार ने संस्थानों से कहा कि वह अपनी जिम्मेदारी को समझें और यह कदम सिर्फ एक बार के लिए उठाया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार अगले साल से B.Ed, बीए और बीए और B.Ed, बीकॉम और B.Ed व बीएससी और B.Ed का एकीकृत पाठ्यक्रम शुरू करने जा रही है। इससे शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार होंगे होगा। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने यह भी कहा कि शिक्षा नीति का नीति का मसौदा लगभग तैयार हो चुके। यानी कि यहाँ पर जो B.Ed और M.Ed जो कर रहे थे उनके लिए बहुत ही एक राहत का खबर मिली कि वैसे कॉलेज जो कि एनसी एनसीटी से मान्यता प्राप्त नहीं थे उन सभी के लिए जो है उन सभी दोस्तों के लिए भी अब जो है मान्यता प्राप्त हो जाएंगे, उनका भी सर्टिफिकेट को वैलिड हो जाएंगे। यह जो है 2017 में एक पार, पारित किए हैं तो उसी का जो है वैलिडेशन आज उनका जो है रिजल्ट आ चुके हैं कि किस प्रकार से यह होंगे। तो यह खबर आपको कैसे लगी हमें कमेंट लिखकर जरूर बताएं। किसी भी प्रकार का कोई समस्या है तो कमेंट लिखकर हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो कोई एक नई जानकारी के साथ।